बिस्मिल्लाय रमारी रहीम असलाम अलेकूम आज हम बना रहे हैं तंदूरी रोटी घर में मौजूद चीजों से और वो भी तवी पर तो इसे बनाने के लिए हमने नॉर्मल रोटी का आटा लिया है आप चाहें तो आटा और मैता दोनों को बराबर मिगदार में ले सकते हैं जो अख 민technisch kitchenowej गुकंटおおilia हमने मुझने यहाँ चार कप आएक दही आधा कप पीना मलाईपा है और फ्रेश दही लिए नमक वन टीजपून चीनी जाएगी जिसमें डिज़िया सबस्को 설ी में बेकिंग शोड़ा या खाने का सोड़ा जाएका आफ टीज़बी अल्दार में जो कि हम केक पगारा में डालते हैं पॉइल यगी लेंगे 1 tablespoon और अब तंदूरी रोटी का आठा गून देंगे पानी की मिगदार थोड़ी थोड़ी करके डालेंगे और हमें इसका मेडियम सॉफ्ट डो बनाना है ना बहुत ज़्यादा सक्त हो और नाहीं बहुत ज़्यादा नरम हो तो इससे में करते हुए हमें आठा गून दिया है और कब हम रैस देंगे तक रिपन 30 मिनिट्स के लिए तो नान की डूब पर हम ओयल लगाकर कवर करके रख देंगे तो अब 30 मिनिट्स हो चुके हैं देख लेते हैं आठा है हमारे बिल्कुल रैडी हो चुका है और अब इस टोप को मजीद काउंटर पर डालके नीट कर लेंगे दर्मियाने साइस के पेड़े बनाके रख लेंगे तक हमें तेलते वक असानी रहे काउंटर पर थोड़ा सा आठा डस करने के बाद यहां हमने पेड़ों को अब इन पेड़ों को बेलन की मदद से बेल लेंगे दर्मियाने साइस के बनाएगे ना बहुत ज्यादा बड़े ना ही बहुत ज्यादा छोटे और चुके हम नान बना रहे हैं तो इसकी मोटाई करीबन एक चोटाई इंच रखेंगे ताके तवे पे अराम से बन जाए नान के एक साइट पर पानी लगा देंगे और नान के जिस तरफ हमने पानी लगाया है इस सरफेस को तवे पर डालके ट्रेस कर देंगे इसके लिए आपने घर का नॉर्मल तवा लेना एरन वाला इस दोरान आज आपने दर्मियानी रखनी है और ये चेक करना है कि चारो तरफ इसकी बबल्स आ जाएं जिस तरह से भी नजर आ रहा है पूरे नान में इस तरह से बबल्स आ जाएं तो आप आप इसको तवे को प तो मेरी रेसिपी ट्राय जरूर कीजेगा और मुझे फीड़बैक जरूर दीजेगा कि आपको मेरी रेसिपी इस कैसे लग रहे हैं तो नेक्स रेसिपी तक किलिए लगा आपस इस दुआ के साथ कि यला ताला हमारे बस्तर खाला को वसीय फर्माए और हमारे दिलों को भी पुशादा करे, आमीन